नमस्कार दोस्तों, BSA tricky classes में आप सभी का स्वागत है, दोस्तों आज के आप लोग के इस railway NTPC और group tricky class में जितने भी important environment के question है वो भी सारे आप लोग के साथ discuss करेंगे, इस तरीके से मैंने आप लोग के साथ अलग-अलग history के अलग से discuss किये हैं, geography के question मैंने आप लोग के साथ अ प्लाव आज की class में जो है मैंने जितने भी previous हर के आप लोग के selected question जो कि आप लोग का ELP का exam हो था, और group D का exam हो तो से question select की है, environment के, कुछ question मैंने अलग से लिए हैं, जो कि आप लोग के लिए important है इस परिक्षा के दरश्टी से, तो especially जितने भी लोग यहाँ पर group D के त्यार कर रहे हैं, आज की वीडियो को जरूर देखेगा, अंतर तक देखेगा, हर एक question को याद करते हो चलेगा साथ में, ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, आज की अपनी इस class को, और हाँ दोस्तों, आगर आप लोग पीडिया फाइल डाउनलोर करना चाहते हैं, त आप सभी लोग टेलेग्राम चैनल और गुरुप को जोइन कर लिजे, क्योंकि टेलेग्राम चैनल पे आप लोग को समय से सारी वीडियो से रिलेटेड अपडेट, नोटिफिकेशन और उन से सम्मनित पीडिया फाइल मिलती रहेगी, तो आईए, देखते हैं हमार आज का स सही जवाब आए, आप लोग का बैंगलरू, ठीक है, तो दोस्तों आप लोग को बता दें, बैंगलरू स्थान पर पार्टर लॉस, दोजार सोला के साथवे संस्रन का आउजन हुआ था, इसके बाद देखिए, आप लोग का सामने यह रहा आपका अगला कुशन, किस भारत सबसे पहले आंसर कौन देने वाला है, आपको यहाँ पर यह बताना है कि निमलिकेत में से किस राज्य सरकार ने हाली में लैंको सूलर के साथ एक समझाते पर स्थाक्षर किये हैं, हरियाना, राजिस्तान, चत्तिस गड़ और उत्तर प्रदेश, तो यहां से आप लोग का स सही जवाब होगा, चत्तिस गड़, ठीक है, तो दोस्तों, चत्तिस गड़ राज्य सरकार ने भी हाली में लैंको सूलर के साथ एक समझाते पर स्थाक्षर किये हैं, चलिए, अब बात करते हैं, जलवायू परिवर्तन से सम्मंदित, तो जलवायू परिवर्तन से लड़ने की खुशला की गई है, तो कितनी राशी है, तो देखिए, अगर हम बात करेंगे राशी की, तो यह आप लोग की है, धाई बिलियन डॉलर, 2.5 बिलियन डॉलर, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप लोग कहां से, C वाला, होगे, अब देखते हमारा अगला कुशन, देखि जो है, पाइडिसिपेट करेंगे, तो यहां से आप लोग का करेक्ट आंसर है, 195, तो दोस्तों, आंसर आप लोग का सही हो जाएगा, यहां से, C वाला, चलिए फिलाल देखते हैं, आप लोग का अगला कुशन, निमलिकित में से किस राज्य के गाउओं ने हाली में वन कव करने के लिए भूमी प्रदान की है, एक कोशन भी आप लोग के परिक्षा के द्रश्टी से आती महत्यपूर है, तो जितने भी लोग फिलाल वीडियो को देख रहे हैं, सबसे पहले इस कोशन के लिए वीडियो को लाइक कर दीजएगा, क्योंकि कोशन आप लोग के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है, तो चलिए दोस्तों बताते हैं, इसका सही जवाब, जिसका अभी आंसर है, पर महराश्टा है, बिल्कुल सही है, चलिए फिलाल आप सभी लोग में से देखते हैं, सबसे पहले कौन आंसर देगा, देखी, हाली में भारत के अधरिक् निम्रिकित में से किस मानव युक्त बिजली बिमान को चीन में उतपादन के लिए लाइसेंस मिल गया है, देखिए मानव युक्त बिजली बिमान ठीक है, चीन में उतपादन के लिए इसको लाइसेंस मिल गया है, तो दोस्तों इसका नाम क्या है, इस बिमान का, यह आप तो B वाल आंसर आप लोग का होगा बिल्कुल करेक्ट इसके बाद देखते हैं मारा अगला important question अफरीकी उद्धार यानि कि restoration पहल योजना परियोजना का उद्धेश्य क्या है देखिए दोस्तों अफरीकी उद्धार यानि कि restoration पहल परियोजना का उद्धेश्य क्या है अफर विकास को बढ़ावा देना तो आईए जानते हैं फिलाल सही जवाब इसका बन पुनर ब्रद्धी का पोशन हम लोग इन्वार्मेंट पढ़ रहे हैं तो यह कोशन भी आप लोग का इन्वार्मेंट से रिलेटेड ही है तो देखिए रेस्टोरेशन पहल पर योजना का जो मत का अंसर आएका आठ ठीक है वेरी गुट क्लास अब देखते हैं आप लोग का अगला कुशन अब आप सभी को यहाँ पर यह बताने निम लिकित व्यक्तियों में से किसने नई दिल्ली में उमंग 2015 का सुबारम किया है तो बताए दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा किसन का नेक्स्ट कोशन पैरिश सिखर सम्मेलन की अगर हम बात करें तो इसके दोरान कितने देशों ने जलवाईव कार उपर UNFCCC का उनका INDC प्रस्तुत किया है तो देखें कितने देश हैं यहाँ पर 188,194,199 या फिर 191 तो यहाँ से आप लोग का correct answer आएगा 189 तो पैरिश स सम्मेलन के दोरान टोटल 189 देशों ने जलवाईव कारों पर UNFCCC को उनका INDC प्रस्तुत किया है ठीक है इसके बाद देखें हम लोग बात करते हैं अब अगला important question यह आप सभी के सामने निम्रिकित में से किसने अभी हाली में भारत में अपनी प्रतम सौर उर्जा आप लोग का बिल्कुल हो जाएगा सही इसके बाद चलते हैं आप लोग के अगले प्रशन पर निम्रिकित में से किस कंपनी ने राष्ट्री यह उर्जा संदक्षन प्रुषकार 2015 जीता है तो यह आप लोग का है इस कंपनी का नाम है heritage foods तो यहां से आप लोग का correct answer होगा यह वाला तो heritage foods ने जो है आइस कंपने जो है वो आप लोग के राष्टी औरजा संदक्षन प्रुषकार 2015 को जीता है इसके बात चलते हैं हम लोग अगले कोशन तरफ global wild tigers के report के मुताविक भारत के किस राज्य में सरवादिक बाग है अब बताना सबसे ज़्यादा बाग ज यह रिपोर्ट है global wild tigers इस रिपोर्ट के मुताविक भारत के करनाटक राज्य में जो है सरवादिक बाग पाई जाते हैं इसके बाद देखते हैं आपका अगला प्रस्न विश्व का पहला डेंगू टीगा करण कारेकरम 4 अपराइल 2016 को किस देश में शुरू किया गया देख के फ्रेंड सब देखते हैं आप लोग का अगला question देखिए तीन अपराइल 2016 को वन एवं परयावन केंद्रिय मंत्री प्रकाष जावेलकर ने किस राज्य में वेश्व की पहली वाइट टाइगर सफारी को दगाटन किया देखिए मैं करेंट अफेर की भी question आप लोग के सा सारी वीडियो याद कलीजेगा जो भी question आपको provide कराए जाएंगे और हाँ PDF डाउनलोड करने के लिए आप लोग टेलेग्राम चैनल को जोईन अवश्चे करिएगा ठीक है ताकि आप लोग को class related notification बिलते रहें जिन लोग को notification related problem आती है तो especially आप सभी लोग टेलेग्राम चै आप लोग का फिलाल मद्यप्रदेश तो यहां से आप सभी का अंसर डी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा इसके बाद देखे हमारा अगला question यहां पर देखे आपको क्या दिया गया है वैग्यानिकों की एक समूने दक्षणी पश्चिमी घाट पर रेत खाने वाले किस जान रेत खाने वाला वो कौन से जानबर है कौन सी प्रजाती जिसकी खोश किया भी वैग्यानिकों ने गुरुप ने तो सही जवाब है आप लोग का टैट पोल मेंडग तो दोस्तों वैग्यानिकों की समूने दक्षणी पश्चिमी घाट पर कहां पर दक्षणी पश्चिमी घाट पर रेत खाने वाले टैट पोल मेंडग की प्रजाती को खोजा है इसके बाद देखते हैं आप लोग का विला कुश्चन 27 मार्च 2016 को किस राज्य की सरकार ने भारत का पहला जैब क्रशी विश्विद्याल इस्ताबित करने का निर्ण लिया कुश्चन बहुत इंपो अब देखते हैं आप लोग का अगला प्रश्चन आप लोग की स्क्रीन पर सहींत राष्ट की रिपोर्ट के मुताविक अक्षय उर्जा के छेत्र में 2015 में भारत और चीन ने भारी निवेश किया है इस रिपोर्ट का नाम क्या है आप सभी को यहां पर यह बताना है तो बता ही दोस्तों देखते हैं आप लोग में से सबसे पहले आंसर किसका आता है देकि सही जवाब है आप लोग का ग्लोवल ट्रेट्स इन एनर्जी इन्वेस्टमेंट 2016 तो यहां से जिसका ग्लोवल ट्रेट्स इन एनर्जी इन्वेस्टमेंट 2016 ठीक है तो दोस्तों इस इनर्जी इन्वेश्मेंट 2016 इसके बाद देखते हैं अगला इंपोर्टन कोश्चन देखिए आप सभी को यहाँ पर यह बताना है कि विश मौसम विज्ञान दिवस यानि की WMD मार्च महिने के किस तारीक को मनाई जाता है मौसम विज्ञान दिवस यह को मनाई जाता है इंपोर्टन कोश्चन है रड लीजेगा करेक्ट आंसर है 23 मार्च सही जवाब है 23 मार्च तो जिसका भी 23 मार्च आंसर आ रहा है यह बिल्कुल सही है जब संदो अब दिखते के आप लोग का अगला कुश्यमड आप सभी को यहां पर यह बतानाए कि विश्वान की दिवस दोस्तो यहां पर आप सभी यह बताए कि विश्वान की दिवस मार्च महिने की 21 दिनांग को मनाई जाता है तो याद कर लिए दोस्तों विश्वानी की दिवस यह आप लोग का 21 मार्च को मनाई जाता है और इससे पहले मैंने आपको देश्मार्च 23 मार्च को मौसम बिग्यान दिवस मनाई जाता है अब बात करते हैं अंतराश्ची इस तर पर विश्व गॉरहिया दिवस जैसे कि मैंने आप लोगो बताये था यह मनाए दाता है 20 मार्श 2016 को मनाए गया है तो इस वर्स इसकी थीम क्या देखिए 2016 की बात उकर रहे हैं तो 2016 में विश्व गॉरहिया दिवस की थीम क्या थी तो इसकी थीम थी गॉरहिया की ब्रद्धी एक की शक्ति को पहचान है गॉरहिया की ब्रद्धी एक की शक्ति को पहचान है तो फिलाल दोस्तों आप सभी लोग ध्यान दखेगा गॉरहिया की ब्रद्धी एक की शक्ति को पहचान है इसके बाद देखिए आप सभी को यहाँ प कि योजना में फिर से वर्गी किरत किया है तो सही जवाब होगा आपका करेक्ट आंसर यहां से चार वर्ग होगे इसके बाद देखते हैं आप लोग का नेक्स्ट कोश्चन देगी सरकार ने सिकारी पक्षियों के संदक्षन संबंदी सहमती ग्यापन पर साथ मार्ट 1216 को हस् इसके बाद देखते हैं आप लोग का नेक्स्ट इंपोर्टन कोश्चन इसको आप लोग ध्यान रखेगा किस देश की मौसम विवाग ने साथ मार्च 2016 को नीले इस्तर का अलट जारी किया था यह देशा आप लोग का है चीन तो करेक्ट आंसर होगा यहां से आप लोग का पश्ट वाला तो फिलाल जैसे में आप लोग बता है करेक्ट आंसर यहां से आप लोग का चीन हो जाएगा और एक बाद आपको जाते मौसम बहुत ज़्यादा खराब होने पर लाल नारंगी पीले और नीले इस तर की चेतावनी दे जाती है इसके बाद देखते हैं आप अगला कोश्चन आप लोग के सामने तीन मार्श को विश्वन दीवर्स मनाएं गया है इस वर्स इसकी मुख्य क्या थी आपको यहांपर बताना तो तो दोस्तों यह कोशिन तो आप लोग का पहले का लेकर अगर आप लोग का एक्जाम में इसवार कोशिन आएगा तो वैसे तो आप लोग जानते कि तीन मार्च को जो है विश्व बनने जीव दिवस मनाई जाता है तो 2019 की थीम क्या होगी यह आप लोग को बताने देखिए 2019 क आप लोग की थीम है यह है life low water life below water for pupil and planet ठीक है life willow water for pupil and planet तो करेक्ड आंसर यहां से आप लोग का यह होगा फिलाल इसका अंसर यहां पर यह है लेकिन दोस्तों अगर आप लोग का इसस वार कोश्व और कोश्व आपके एक्जाम में आ जाएगा कि कि तीन मार्ज को जो है वेश्व वरने जीव डिबसकरूं में मनाई गया है तो इस बार किस थीम है वह है आप लोग आप कर लीज़े नोट कर लीज़े कोपी पैन लेकर लाइफ वेलो वाटर लाइफ वेलो वाटर फॉर प्यूपल and planet ओके तो चले फिलाल देखे हैं आपका अगला important question अब देखे आपको यहाँ पर यह बताने कि दक्षणी अमेरिका में देश पेरू की नदियों में तेल भिखरने के कारण देश में आपातका लागू किया गया इस देश की राजधानी का नाम क्या है फिलाल दोस्तों इसकी राजधानी बताना है पेरू की तो देखे करेक्ट आंसर आप लोगा होगा यहाँ से लेमा तो एवाल option आप लोगा बिल्कुल सही दिया गया है ओके next important question राश्टी चलवाईयो परिवरतन संचालन समिती की नौ भी बैठक किस राजधे में संपण हुई राजधे का नाम आपको बतान देखते हैं सबसे पहले आंसर किसका होता है सही जवाब है आप लोग का नई दिल्ली में संपण हुई ओके next important question निम लेखित में से किस भारती राजधे ने अपना प्रतम पेट को अधारित बिजली सन्यंद प्रारम करने की योजना पनाई है यह राजधे जो आप लोग का है यहां से यह केरल राजधे ओके next question इन सभी प्रशनों को याद कर देगा एक सिरे से बिल्कुल निम लेखित में से किस संस्ता ने हवाई अड़ो के लिए मंचूरी दे नाम बतार जिसने जो है फिकार ग्रीन फिल्ड हवाई अड़ो के लिए मंजूरी दी यह तो फुलाल यह नागर विमानन मंत्रालए यह संस्ता जिसने 4 ग्रीन फिल्ड हवाई fert ब्रस्ण्रみा डिए Favor Beyond प्रणाली को विज्ञान और प्रद्योगी की यानि कि साइंस एंड टेक्नलोजी तदा यहाँ पर रखा है प्रत्वी विज्ञान मंत्री हर्ष वर्दर ने हाल इमें राश्ट्र को समर्पित किया है तो फिलाल करेक्ट आंसर आप लोगा एरो सॉल निगरानी एवम प्रद्य नाम दीया गया हैं आप सभी यहां पर यह बतारा तो वैज्ञानिकों के एक दलने भारत और चीन की सीमा पर एक चडिया की नई प्रद्यकों भाराइब क्छिए यहां पर आपलों को प्रद्येग को आपना तो चार षान आपको दिये गयेáticas हेम local के लिए लिए देखिए आप लोग का नेक्स्ट कोशिन क्या दिया कि नेशनल ग्रीन ट्रिवियोनल यानि कि एन जी टी ने किस पर्योजना हेतू फइंड जारी करने पर रोक लगाई है नमामी गंगे स्वक्ष भारत क्रशी वीमा योजना या फिर इन में से कोई नहीं तो करेक्ट आंसर हो होगा आप लोग का नमामी गंगे इसके बाद देखते हैं मारा अगला कोशिन देखिए हाल ही में निम्लिकित में से किस राज्य में पॉलिथीन के इस्तिमाल पर प्रतिबंद लगा दिया गया है फिलाल कोशिन के गॉर्डिंग जोसका आंसर है वह आप लोग का यूपी य आपको यहां पर यह बताना है टाटा पावर रेन्यूएवल एनर्जी से एक और प्राप्त किया कौन सा गमेशा सोजलॉन डाटा विंट या फिर सुकैम तो करेक्ट आंसर आप लोग का यहां पर यह है गमेशा तो ए वाल आप्शन आप लोग का सही होगा इसके बाद आज का सबसे इंपॉर्डन कोश्य है ने आप लोग के सामने विश बैंक ने लेटेन अमेरिका और कैरी वी आई देशों में जीका वाइरस से निपढ़ने में मुस्तहदी दिखाते हुए 15 करोल डॉलर देने की पेशकस की है यह जो राशी है यह किस छेत्र में उपियोग नहीं प्रगर्टी में तो यहां से देखिए जब बाध जीका वाइरस के विशे बचाने में देखिए यहां पर इनकी जाएगी जैने के बास इशों के देखवाल करने वी मदद की जाएगी और मच्छों को नियंतित करने भी मदद की जाएगी यहां पर आपको option D दे रखता है क गंगा नधी को सक्ष्ष बनाने के लिए अठ केंद्री मंत्रालों ने एक सयुक्त पत्र यानि कि MOU पर 30 जनवरी 2016 को स्ताक्षर किये हैं इन में से कौन सा मंत्राले शामिल नहीं है आपको यहाँ पर यह बताना है देगे आठ केंद्री मंत्राले दिये गए इन में चार आप्शन आपको देगे इन में से कौन सा मंत्राले शामिल नहीं है इसका जवाब आपको बता रहा है तो यह आएगा बी आएगा सी आएगा फेडिया तो यहां से करेक्ट आंसर आप लोग का हो जाएगा और वरक आप रसायन म क्लासेज में और अगर आप लोग पीडिया फाइल डाउनलोर करना चाहते हैं तो आप सभी लोग टेलेग्राम चैनल और गुरूप को जोइन कर लीजेगा वहां पर आप सभी को समय से सारी क्लासेज के नोटिफिकेशन और उनसे रिलेटेड पीडिया फाइल्स मिलती रहत हैं फिर मिलते हैं आप लोग की अगले इंपॉर्डन क्लास में तब तक लिए दोस्तों नमस्कार